हेलो दोस्तो कैसे आप लोग आई होप आप सभी अच्छे होंगे दोस्तो देश के कई राज्यों में मानसुन दस्तक देच चुकाई इस बीच अगर आप ट्रिप पर जाने की प्लानिंग कर रहे तो हम आपको माराष्ट के उन बेश्ट प्लेसों के बारे में बताने जा रहे जाप पर जाने से आपकी मानसुन ट्रिप यादगर बन जाएंगी इसलिए बीडियो को शुड़ से लेकर एंड तक जरूर देखना पंच गनी ये भी मार्सुन में गुमने के लिए सबसे ज़्यादा अच्छी जगा मानी जाती दरासल मार्सुन के दौरन ये जगा और ज़्यादा खुफसूरत नजर आती है ये राज्ची का फेमस और सबसे ठंड़ा ही लिश्टेशन है सहाद्री वर्वत की पांच फाडियों की बज़ा से इस जगा का नाम पंच गनी रखा गया है यहाँ पर आप ब्रागर्ती के सुंदर नाजरों का लूप टूटा सकते मानसुन के सीजन में पंच गनी का ट्रिप आपके लिए यादगार बना रहेगा मुंबई पूने राजगमार्ग पर इस्तित लोने वाला मानसुन में गुमने के लिए सबसे बेश्ट पले से यहाँ आपको जील, जन्ने और पहार सब एक साथ देखने के लिए मिल जाएंगे जून से लेकर सितंबर तक है टुरिष्टों की भीर लगी रहती है मानसुन के दोरन हैं हर तरफ हड़ी आली ही हड़ी आली नजर आती है बारिश के मौसम में यह जगा जन्नस से कम नहीं लगती है रतनागरी महाराष्ट का यह शेर शमुद्र से गिरा हुआ है और भेहत खुफसूरत है यहाँ पर बाल गंगदर तिलक का जन्म हुआ था यह शेर में बहुत लंबा समुद्र टट है और कई बंदरगा भी है इसके अलाबा भी यहाँ पर देखने लाइक कई चीज़े है महावल इश्वर यह महाराष्ट का सबसे फेमस हील स्टिशन है यह जगह हरियाली, खुफसूरत पहाड़ी और जन्ने के लिए मशूर है बारिश के मौसम में या घुमने का मज़ा दोगुना हो जाता है दरसल बारिश के बंदे इस जगह की खुफसूरती को कही गुणा बढ़ा देती है महावलिश्वर आज भी खुद को शैरी भिलवार आशन्ती और परदुशन से बचाई हुए है यदि आप सुकून के कुछ पल बिताना चाते हैं तो यह जगह आपके लिए सबसे उप्युक्त होंगी हरियर फोट जिसे हर्षगर किला के नाम से जाना जाता है जो वारत के महाराष राज्य के नासिक जिले में स्तित है या नासिक जिले के एक मतुपन किला है और घोडा घाट के माध्यम से ब्यापार मार्क को देखने के लिए बना गया था चट्टानों को काटकर बनाई गए इसकी विशिश शेडियों के करा नहा भाव से परियाटक आते है मार्सून में इसकी सुन्दरता देखने लायक है दोस्तो एरे महाराष के टॉप फाइब टूरिस्ट प्लेस जो टूरिस्ट को भी समान्थून के समय काफी पापुलर रहते उम्मीद करते आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो मिलते एक और नए वीडियो में